टीम इंडिया ने धर्मशाला टेस्ट मैच को पारी और चौसठ रनों के अंतर से जीता। इसी के ठीक बाद बीसीसीआई के सचिव जय शाह ने एक बड़ा ऐलान कर दिया, जहाँ खिलाड़ियों को अब एक टेस्ट मैच के लिए भारी भरकम रकम मिलने वाली है। जी हाँ, ये एक स्कीम है जो बीसीसीआई ने लॉन्च की है, जिसका नाम है टेस्ट क्रिकेट इंसेंटिव स्कीम। तो इसी के बारे में आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में मिल जाएगी। आप देखना शुरू कर चुके हैं Vicky Cricky. अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए। दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच पाँच मैचों की टेस्ट सीरीज खेली गई। इस सीरीज में टीम इंडिया को पहले मैच के बाद दो बड़े झटके लगे, जिसमें केएल राहुल और रविंद्र जडेजा टीम से बाहर हो गए थे क्योंकि उनको इंजरी थी। इससे भी पहले जो टीम इंडिया के पूर्व कप्तान है विराट कोहली, वो निजी कारणों की वजह से टीम से बाहर थे। तो इस तरह जो टीम का जो मिडिल ऑर्डर था वो बहुत ही ज्यादा कमजोर लग रहा था। यहाँ तक कि ईशान किशन जो विकेट कीपर के रूप में खेलने वाले थे वो भी उपलब्ध नहीं थे सिलेक्शन के लिए। तो ऐसे में पूरा जो मिडिल ऑर्डर था वहाँ एकदम कमजोर ही कमजोर बल्लेबाज थे और सब सारे बल्लेबाज युवा थे। यहाँ तक कि जो अभी तक खेलते आ रहे थे चेतेश्वर पुजारा और अजिंक्य रहाणे, इन लोगों को भी सिलेक्शन हुआ नहीं था क्योंकि इनकी फॉर्म खराब थी। अब ऐसे में भारत के पास गिने चुने बल्लेबाज थे जो डोमेस्टिक क्रिकेट खेल रहे थे। उन्हीं बल्लेबाजों पर भरोसा जताया बीसीसीआई ने और उन उन्हीं खिलाड़ियों को मौका दिया और उन्हीं खिलाड़ियों ने दर्शा दिया कि अगर उन्होंने प्रदर्शन करके भी दिखाया। इस सीरीज में कुल पाँच खिलाड़ियों ने डेब्यू किया, जिनमें सरफराज खान, रजत पाटीदार, ध्रुव जुरेल, आकाशदीप और देवदत्त पडिक्कल थे। रजत पाटीदार को छोड़ दें तो बाकी सभी खिलाड़ियों ने प्रभावित किया और सभी ने अपनी अपनी जगह को बनाए रखा। हालाँकि आकाशदीप को एक ही मौका मिला और उन्होंने कुछ विकेट निकाले, लेकिन उनको ज़्यादा मौका नहीं मिला क्योंकि जसप्रीत बुमराह की वापसी होगी तो फिर उनको टीम से बाहर जाना पड़ा। लेकिन यहाँ हम बात करेंगे मिडिल ऑर्डर की। मिडिल ऑर्डर में सरफराज खान को दो तीन तीन मैचों में कुल पाँच मौके मिले, जिसमें से तीन पारियों में उन्होंने अर्धशतक जड़ा। ध्रुव जुरेल की बात करें तो उन्होंने एक नब्बे में रन की पारी खेली और एक अर्धशतक और जड़ा और कुछ अच्छी पारियाँ भी उनके बल्ले से देखने को मिली। वहीं देवदत्त पडिक्कल को एक मौका मिला और उन्होंने अर्धशतक जड़ा। हालाँकि रजत पाटीदार को छह मौके मिले और वे छह बार में कोई भी बड़ी पारी नहीं खेल पाए, तो ऐसे में उनको ड्रॉप कर दिया गया। हालाँकि उनको एक पहली चोट लग गई थी, इस वजह से एक और मौका नहीं मिल सका। अब सवाल यह है कि बीसीसीआई को आखिरकार जो मैच फीस है वो इतनी ज्यादा क्यों बढ़ानी पड़ी? एक तरह से तीन गुनी और चार गुनी मैच फीस बीसीसीआई ने कर दी है। अभी तक ये था कि एक टेस्ट मैच खेलने के लिए खिलाड़ी को पंद्रह लाख रुपए मिलते थे, लेकिन अब बीसीसीआई ने बताया है कि उन खिलाड़ियों को 45 लाख रुपए तक मिल सकते हैं। हालाँकि यहाँ एक बात ये भी है कि बीसीसीआई ने इंसेंटिव तो अनाउंस कर दिया है, लेकिन अभी ये नहीं बताया है कि जो इंसेंटिव है वो जो 15 लाख की मैच फीस है उसके ऊपर मिलेगा या फिर उसको मिलाकर मिलेगा। तो ये एक बड़ा सवाल है, इसको शायद जल्दी क्लेरिफाई हो जाएगा। एक मैच खेलने के लिए 45 लाख रुपए मिलेंगे या फिर जो 15 लाख पहले से मिल रहे हैं उसमें 45 लाख ऐड करके 60 लाख मिलेंगे। तीन कैटेगरी रखी है बीसीसीआई ने कि एक सीजन में अगर किसी खिलाड़ी ने पचास फीसदी से कम मैच खेले मान लीजिए कि एक सेशन में नौ मैच नौ टेस्ट मैच खेलती है टीम इंडिया, अगर उसमें से खिलाड़ी तीन या चार मैचों में खेलता है तो फिर उसको उस कैटेगरी में इंसेंटिव वाली कैटेगरी में नहीं रखा जाएगा। अगर खिलाड़ी 50 फ़ीसदी से पचहत्तर फ़ीसदी तक खेलता है, जैसे मान लीजिए कि नौ या दस टेस्ट मैच हैं तो उसमें से पाँच या छः खेल लिए तो उसको जो इंसेंटिव है वो तीस लाख रुपए प्रति मैच के हिसाब से मिलेगा। जिन खिलाड़ियों ने सारे मैच खेले, जो पचहत्तर फ़ीसदी से ज़्यादा मैच खेले, जैसे दस में से किसी ने सात, आठ, नौ, दस खेले तो उसको फिर पैंतालीस लाख रुपए पर मैच के हिसाब से मिलेगा। ये खिलाड़ियों को प्लेइंग इलेवन में रहते हुए मिलेगा। अगर प्लेइंग इलेवन से बाहर हैं, जो टीम का हिस्सा है, स्क्वाड का हिस्सा है, उनको सतहत्तर फ़ीसदी से ज़्यादा मैचों में साथ रहने पर साढ़े बाईस लाख रुपए मिलेंगे और पचास फ़ीसदी से पचहत्तर फ़ीसदी की कैटेगरी में आए तो उनको पंद्रह लाख रुपए प्रति मैच फ़ीस ज़्यादा मिलेगी। वहीं जो नॉन प्लेइंग इलेवन में रहेंगे, जिन्होंने दो या तीन ही मैचों के लिए स्क्वाड में है, उनको कोई सैलरी नहीं मिलेगी, वो जो पहले से मैच फ़ीस तय है वही मिलेगी। तो ये है पूरी इसमें जानकारी। आप यहाँ पूरा चार्ट देख सकते हैं जो BCCI ने शेयर किया है। तो यही सब बढ़ाने के लिए, टेस्ट क्रिकेट को बढ़ावा देने के, जैसे बहुत सारे खिलाड़ी ईशान किशन, श्रेयस अय्यर, दीपक चाहर, इन खिलाड़ियों ने रणजी ट्रॉफी नहीं खेली, हालांकि श्रेयस अय्यर ने खेली है, सेमीफाइनल भी, भी खेले। तो ऐसे खिलाड़ियों से बचने के लिए और उनको प्रोत्साहित करने के लिए, जैसे कि आईपीएल में अगर किसी खिलाड़ी को 10 लाख 10 करोड़ रुपए मिलते हैं तो उस खिलाड़ी को टेस्ट क्रिकेट खेलकर भी उतने सात आठ करोड़ रुपए सीजन के मिल जाएंगे। तो यहाँ एक प्रोत्साहन वाली राशि है ये, इसी वजह से इसे इंसेंटिव स्कीम कहा गया है। दोस्तों, आपकी इस पर क्या राय है? क्या ये स्कीम भारत के लिए फ़ायदेमंद होगी? क्या ये भारतीय क्रिकेटरों के लिए फ़ायदेमंद होगी? मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं अगले एक और वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।